और राहुल गांधी जी देश की भावनाओं को समझे, सड़क पर उतरे, भारत जोड़ो यात्रा किया कि हम सारे लोग एक संयुक्त होकर के चुनाव लड़े। लेकिन जो अभी बिल पास हुई है 33 परसेंट आरक्षण की जो बात ये लोग कर रहे हैं भाजपा की सरकार, वो कहीं ना कहीं आधा हकीकत है और आधा फसाना है।
पर कांग्रेस अपने जनाधार को मजबूत करने में लगा है। राहुल गांधी लगातार यात्रा और तमाम वो कवायद कर रहे हैं जिसमें कांग्रेस में जान फूकी जाए। सबसे पहला सवाल आपसे है कि कांग्रेस की अगर हम बात करते हैं तो एक समय था कांग्रेस पूरे देश पर शासन कर रही थी, लेकिन जिस तरह से कांग्रेस में उतार चढ़ाव आया, कई बदलाव आए, लेकिन राहुल गांधी के आने के बाद राहुल गांधी ने जिस तरह से यात्रा की शुरुआत की और कांग्रेस को मजबूत करने का प्रयास किया, क्या लगता है कि कांग्रेस का किस हद तक प्रयास है ताकि आप लोग जो एनडीए है, जो मोदी के साथ जो सरकार चल रही है, उसको आप लोग लगातार ये कह रहे हैं कि अब उनको हटाना है, ये कैसे हटाना है और कांग्रेस किस तरह से अपना जनाधार मजबूत करेगी?
देखिए, कांग्रेस पार्टी ने देश हित में बहुत सारे काम किया है, लेकिन जब 2014 में हमारे देश के प्रधानमंत्री जो अभी हैं नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने जुमला परोस करके जब इस देश में सत्ता संभाला, देश की जनता को एक उम्मीद थी कि नरेंद्र मोदी जी शायद कुछ अच्छा करेंगे, लेकिन इन नौ सालों में देश की जनता ने देख चुका कि नरेंद्र मोदी जी का सिर्फ बात जुमला होता है। राहुल गांधी जी जो सच की आवाज़ सब दिन रहे हैं, आवाज़ उठाते रहे हैं, सत्य के साथ लड़ाई लड़े हैं और उसी संघर्ष के साथ उन्होंने भी भारत जोड़ो यात्रा भी किया। जब देश की यात्रा वो कर रहे थे, देश की जन भावनाओं को समझ रहे थे, तो उन्हें लगा कि नहीं, जो अभी वर्तमान मौजूदा सरकार है वो कहीं ना कहीं देश को गुमराह कर रही है। और राहुल गांधी जी देश की भावनाओं को समझे, सड़क पर उतरे, भारत जोड़ो यात्रा किया, जिसका परिणाम भी आने जो अभी दो विधानसभा चुनाव हुए थे हमारे, कर्नाटक ले ले चाहे हिमाचल प्रदेश ले ले, एक अच्छा परिणाम दिया है देश की जनता ने। और इससे कहीं ना कहीं लगा कि अब कांग्रेस जो है सो पुनः अपने पुराने परिवेश में आएगी। नहीं, कांग्रेस में ऑल इज वेल है। और अभी जो बिहार की परिवेश है, हमारे जो नए प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अखिलेश प्रसाद सिंह जी बने हैं, लगातार वो ज़मीन पर उतर करके संघर्ष कर रहे हैं। नरेंद्र मोदी जी भाजपा के खिलाफ लगातार वो भी अभियान चलाए हुए हैं और इसका कहीं ना कहीं बिहार में भी एक अच्छा परिणाम मिल रहा है। लेकिन जब नेशनल जो हमारे राष्ट्रीय नेता हैं, उन लोगों ने एक विचार किया कि नहीं, एक इंडिया गठबंधन जो बना है कि हम सारे लोग एक संयुक्त होकर के चुनाव लड़े, जिससे कहीं ना कहीं एक परिणाम अच्छे आएंगे और हमारे देश के जो जुमलेबाज प्रधानमंत्री जी हैं उनको यह बताया जा सके कि अब आपकी ज़रूरत इस हिंदुस्तान को नहीं है।
प्रधानमंत्री जुमलेबाज आप जो कह लीजिए, लेकिन आपके अंदर सब कुछ ठीक कहाँ है? आपके को आपके इंडिया गठबंधन के अंदर नीतीश कुमार ने एक लकीर खींची, एक पार्टियों को देश लेवल पे लाया, लेकिन क्या लगता है कि कहीं ना कहीं सीटों को लेकर अभी भी समन्वय बन पाया आप लोग में?
नहीं, सीटों में कोई असमंजस नहीं है।
हम सभी लोग जो भी हमारे शीर्ष नेतृत्व तय करेंगे उस पर कहीं ना कहीं कोई विवाद बिहार में नहीं है, सभी ऑल इज़ वेल है, इसमें कहीं कोई विवाद की संभावना नहीं दिखती है।
सीटों की तो बात हो रही है आपकी तरफ से कि भाई अधिक से अधिक सीटें ली जाए, क्योंकि अब क्योंकि जिस तरह से अब आ, आ, इंडिया गठबंधन बना है उसमें कांग्रेस को कितनी सीटें मिल सकती हैं बिहार में?
नहीं, कांग्रेस में हमारे जो प्रदेश अध्यक्ष जी हैं उन्होंने डिमांड किया है नौ सीट का, लेकिन जो शीर्ष नेतृत्व तय करेगी, जो परिवेश है उसमें सभी लोग मिल करके एक अच्छे परिणाम आएंगे और कांग्रेस को भी एक सम्मानजनक जगह मिलेगी। देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने जो भाजपा की जो सरकार बार बार कह रही है कि महिला आरक्षण बिल को 33 परसेंट जो है हम लोगों ने पास कर दिया, यह हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी का एक सपना था। लेकिन जो अभी बिल पास हुई है 33 परसेंट आरक्षण की जो बात ये लोग कर रहे हैं भाजपा की सरकार, वो कहीं ना कहीं आधा हकीकत है और आधा फसाना है। इसको इस रूप में हम लोग देखें कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने पास तो करा दिया बिल, लेकिन इन्होंने कहा कि 2029 के बाद इसको लागू होगा। कहीं ना कहीं तकनीकी कारण आ रही है। जब पूर्व में देखा जाए तो चार बार यही बिल हम लोग का पास होकर के भी 2010 में राज्यसभा में पूर्ण रूपेण पास नहीं हो पाया था, सिर्फ तकनीकी कारण आई थी, कहीं ना कहीं जनगणना की बात थी, परिसीमन की बात थी।
लेकिन इस बार तो काफी सांसदों ने समर्थन कर दिया।
नहीं, सभी पार्टी ने, चूंकि कांग्रेस ने पूर्व से ही राजीव गांधी जी के सपने को साकार करने के लिए वो कहीं पीछे नहीं थी। आज भी जब मोदी जी लाए तो बिना शर्त समर्थन उन्होंने किया कांग्रेस पार्टी ने। लेकिन सवाल यह उठता है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री लागू कर दिए, थाली परोस दी और भोजन मिल ही नहीं रहा है, तो जब भोजन ही नहीं मिलेगा तो पेट में कैसे अनाज जाएगा? तो वही हाल है। 33 परसेंट ये सिर्फ चुनावी एजेंडा इनका है कि ये देश में 2024 के चुनाव में जिस तरीके से इंडिया गठबंधन से ये परेशान है, तो एक जुमला फेंका है इन्होंने कि भाई हमने महिला आरक्षण को लेकर के आए हैं और महिला आरक्षण को पास कर दिया और देखिए सारे दल इसमें पास कर दिए, इसमें बिना शर्त सभी लोगों ने पास किया, सभी चाहती है।
अच्छा, बिल्कुल,
देखिए, सभी जितने इंडिया गठबंधन में जितने दल हैं सभी अपने अपने नेता को प्रधानमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं और हम भी चाहेंगे, हम कांग्रेस पार्टी के एक वर्कर हैं, एक सिपाही हैं, हम भी चाहेंगे कि हमारे नेता आदरणीय राहुल गांधी जी इस देश के प्रधानमंत्री बने। लेकिन इंडिया गठबंधन में प्रधानमंत्री के लेकर के कोई भी बात नहीं है।
इसका मतलब है कि बीजेपी तो ठीक करे कि एक अनार सौ बीमार।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि एक अनार सौ बीमारी है, उनके यहाँ हो सकता है, हमारे यहाँ कोई बीमारी नहीं है।
कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
जो बहुमत आएगी पूर्ण रूप में सारे लोग जो पार्लियामेंट मेंबर जीत करके आते हैं वो तय करते हैं।
राहुल गांधी?
नहीं, राहुल गांधी तो हमारे प्रधानमंत्री के हैं ही, हमारे कांग्रेस पार्टी के नेता हैं, हम लोग चाहेंगे कि वो प्रधानमंत्री बने। लेकिन जो इंडिया गठबंधन है, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जीत करके आते हैं, वो तय करते हैं कि हमारे देश में इसमें कौन पार्लियामेंट का नेता होंगे, किनको प्रधानमंत्री चयन किया जाए, वो एक प्रक्रिया है। एक प्रचार की भी कमेटी बनी हुई है, कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी हुई है, मीडिया की कमेटी बनी हुई है। तो जब चुनाव की घोषणा होगी, जब चुनाव लड़ेंगे और एक कमेटी तय करेगी कि कौन नेता का कहाँ प्रोग्राम होगा और उसमें आदरणीय राहुल गांधी जी भी बिहार में पूरा समय देंगे, इसमें कोई शक नहीं है।
ये थे हमारे साथ प्रभाकर झा, कांग्रेस से लंबे समय से जुड़े हैं और युवा राजनीति में लगातार ये एक्टिव रहे हैं, चाहे वो देश स्तर पर हो या बिहार स्तर पर। सवाल ये उठता है कि चुनाव से पहले जो सियासत हो रही है, उस सियासत के समीकरण में इंडिया गठबंधन के तमाम दल क्या एकजुट होकर सीटों के समीकरण को तय कर लेंगे? किंग मेकर लालू प्रसाद क्या कुछ करेंगे, ये तो समय आने पे पता लगेगा। फिलहाल इस तरह की तमाम खबरों को देखते देखने के लिए आप देखते रहिए आवाज़ न्यूज़। नमस्कार।